लेकिन दिवालिया भले देखी हो, ये दिवाली एतिहासित है, आपको लगेगा कि इतनी दिवाली देख करके तो बाल सपेद हो गए हो और मोधी जी एतिहासिक दिवाली कहां से लाए है? पांसो साल बाद ऐसा अवसर आया है, जब अयोध्या में राम लला की जन्म भूमी पर बने, उनके मंदिल में भी हजारों दीप जलाए जाएंगे. एक अदुभूत उत्सव होगा, ये ऐसी दिवाली होगी, जब हमारे राम एक बार फिर अपने घर आये. और इस बार ये प्रतिच्छा, 14 वर्ष के बाद नहीं, 500 वर्षों के बाद पूरी हो रही है. तात्यों, धन्तरज के दीज, सवभाग्य और स्वास्त का योग्सव, सिर्फ एक सैयोग नहीं है, ये भारतिय संस्कृति के जीवन दर्षन का प्रतीख है. हमारे रुष्यों ने कहा है, आरोग्यम परमंभाग्यम, यानि आरोग्य ही परमभाग्य परमधन है. कहते ही है, हेल्थी ज्वेल्थ, ये प्राचीन चिन्तन, आज आर्वेड दिवस के रूप में, पूरी दुनिया में च्छा रहा है. हम सब के लिए खुशी की बात है, कि आज, 150 से जांदा देशों में, आर्वेड दिवस मनाया जा रहा है. ये प्रमाण है, आजुवेड को लेकर बढ़ रहे वैश्विक आकरसन का. और ये प्रमाण है, कि नया भारत, अपने प्राचीन अनुभवों से, विश्व को कितना कुछ दे सकता है. साथ क्यों, बीते दस वर्षों में, देश ने आजुवेड के ज्ञान को, मोडन मेडिसिन के साथ जोड कर, स्वास्त के छेत्र में, एक नया अध्याय जोडा है. और इंडिया इंस्टिटूट अफ आयूर्वेड, इसका एक बड़ा केंद्र बना है. साथ बस पहले, आज ही के दिन, मुझे इस इंस्टिटूट के पहले फेश को समध्वित करने का सवभागे मिला था. आज बगबान दन्मंतरी की जैनती पर ही मुझे, इसके सेकंड फेश के लोकारपन का आउसर मिल रहा है. अब यहाँ, पंच कर्म जैसी प्राचीन पध्धतियों का, आधूनिक टेक्नोलोजी के साथ, फ्यूजन देखने को मिलेगा. आलवेद और मेडिकल साइंस की फिल्ड में एडवांस रिशर्च भी होगी, और मैं इसके लिए सभी देश वाक्षियों को बधाई देता. साथियों, जिस देश के नागरिक जितने स्वस्थ होगे, उस देश की प्रगती की गती भी तेज होगी. इस सोच के साथ अपने नागरिकों के स्वास को प्राथिता देते हुए, केंद्र सरकार में स्वास्थ नीती के पांच स्टम्ब पै किये हैं. पहला, प्रिवेंटिव हेल्ट केर, यानि बिमारी होने से पहले का बचाव. दूसरा, समय पर बिमारी की जाँच. तीसरा, मुक्त और सस्ता इलाज, सस्ती दमाएं. चोथा, छोटे शहरों में अच्छा इलाज, डॉक्टरों की कमी दूर करना और पांचवा, स्वास्थ सेवा में टेक्नोलोजी का विस्तार. भारत अब हेल्ट सेक्टर को होलिस्टिक हेल्ट केर की नजर से देखता है. आज इस कारकब में इन पांच स्तंभों की मजबुत जलब दिखाई देती है. अभी यहां लगबग तेरा हजार करों रुपी की परियोजनाओं का उद्गाटन और सिलान्याज हुआ है. आयूर स्वास्त योजना के तहर चार सेंटर अफ एक्सेलन्स, ड्रोन के जरिये स्वास्त सेवाओं का विस्तार, एम्स रिशिकेश में हेलिकॉप्टर सर्वीश, एम्स दिल्ली और एम्स बिलादपुर में नया इंफ्रास्रक्चर, देश के पाँच अन्य एम्स में सेवाओं का विस्तार, मेडिकल कॉलेजों की शुरुवात, नर्सिंग कॉलेजों का भूमी पुजन, देश में स्वात सेवाओं के काया कल्ब से जुड़े ऐसे अनेकों काम आज हुए है, मुझे खुशी है, इन में से कई असपतार हमारे स्रमिक भाई बेहनों के इलाज के लिए बनाए गए है, ये असपतार हमारे स्रमिक वर की सेवा के केंडर बनेंगे, आज जिन फार्मा उनित्स का लोकार्पन हुआ है उनसे देश में ही एडवांस मेडिसिन्स के साथ हाई क्वालिटी स्टेंड्स और इंप्लांट भी बनेंगे ये उनित्स फार्मा सेक्टर में भारत की ग्रोग को आगे बढ़ाएगे साथियों हम मैंसे अधित्तर लोक उस पुर्ष भूमिश आये हैं जहां बीमारी का मतलब होता है पूरे परिवार पर मानो बिजली गिर गई हो गरीब के घर में कोई एक अगर गम्वीर उससे बिमार होता है तो उसका आशर घर के हर सदस से परपड़ता है एक समय था जब हिलाज में लोगों को घर जमीने गहने सब बिच जाते थे गम्वीर बिमारी के इलाज का खर्ट सुनकर ही गरीब की आत्मा काम जाते थी बुजुर्ग मां सोचती थी क्या अपना इलाज कराऊं या नाति पोते की पढ़ाई बुजुर्ग पीता सोचता था अपना इलाज कराऊं या घर के खर्च देखूं इसलिए गरीब परिवार के बड़े बुजुर्गों को बस एक ही रास्ता दिखाई देता चूप चाप तकलीप सहो दर्द बर्दास करो चूप चाप बृत्यू का इंतजार करो ऐसे की कमी की वज़े से इलाज ना करा पाने की वो बेबसी वो बेचारगी गरीब को तोड़ कर रख देती थे मैं अपने गरीब भाए मेहनों को इस बेबसी मैं नहीं देख सकता था